अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है आपके? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। और आज के इस वीडियो में हम कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस हैं आपके आ, उनको डिस्कस करेंगे। आ, हमारे बिगनर्स को कि कुछ कन्फ्यूजन्स हैं जिनको सॉल्व करेंगे इस वीडियो में। सबसे पहला उनका जो प्रॉब्लम ये है आ, कि वो अक्सर और बेशतर हमसे ये क्वेश्चन करते हैं कि टेन लेवल लिफ्ट क्या होता है, ठीक है। यानी हमारे बिगनर्स को भी इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं है कि लिफ्टिंग क्या है और टेन लेवल लिफ्ट जिसे ब्लॉन्ड कलर को जो है वो करने के लिए हमें ज़्यादातर टेन लेवल लिफ्ट किया जाता है या ग्रे जो है कलर्स हैं उनको हासिल करने के लिए भी हमने बालों को टेन लेवल तक लिफ्ट करना होता है। तो बिगनर्स को ये नहीं पता कि वो लिफ्टिंग क्या है। जब बालों को कट डाउन किया जाता है तो बाल जो है वो लाइट होना शुरू हो जाता है। जब हमारा ब्लैक कलर का बाल होता है वो लाइट होना शुरू हो जाता है, ठीक है। वो वन टू यानी कि लेवल टू लेवल लाइट होता चला जाता है। कब अगर वो थ्री लेवल का बाल होता है तो वो four five six seven eight nine और लास्ट में टेन पर आकर रुक जाता है, ठीक है। इससे ज़्यादा लाइट बाल हमारा नहीं हो पाता है। और टेन लेवल लिफ्ट जो किया हुआ, ब्लीच किया हुआ जो बाल होता है, अगर आपको लिफ्टिंग का रिज़ल्ट, कट डाउन का रिज़ल्ट परफेक्ट मिल जाता है, बिल्कुल टेन लेवल का मिल जाता है, तो आप कोई भी ब्लॉन्ड कलर जो है, ठीक है, गोल्डन ब्लॉन्ड या ऐश ब्लॉन्ड या फिर ग्रे जो कलर है वो बहुत ही आसानी से ऐसे बालों पर जो है वो आप ला सकते हो, ठीक है। प्रॉब्लम वहाँ आती है जब आपकी लिफ्टिंग का रिज़ल्ट ठीक नहीं होता, आपका लेवल जो है आपको ब्लॉन्ड कलर, जैसा कि अब आप देखेंगे आपको ब्लॉन्ड कलर चाहिए लेकिन आपकी लिफ्टिंग जो है वो सेवन लेवल की है, तो आप ब्लॉन्ड कलर की तरफ नहीं जा सकते हैं, ठीक है। अगर आपको हाईलाइट करना है तो आपके कट डाउन का रिज़ल्ट जो बहुत ही ज़्यादा जो है वो मज़े का होना चाहिए, तभी आप एक यूनिक और ख़ूबसूरत कलर जो है उसे हासिल कर सकते हैं। दूसरा आप लोगों का एक बेसिक क्वेश्चन जो है वो ये होता है कि जब हम अपने बालों पर जो है वो hair colour अप्लाई कर देते हैं, जैसे कट डाउन अप्लाई कर देते हैं, तो उसको लगाते लगाते यानी कि अगर हम बैक से शुरू करते हैं तो फ्रंट पर आते आते हमें आधा पौना घंटा जो है वो लग जाता है, ठीक है। उस दौरान में जो हमारे बैक वाले बाल होते हैं उन पे अक्सर बेशतर रिज़ल्ट आ चुका होता है, क्योंकि उसमें टाइमिंग जो है वो बहुत देर पहले लगाई लगाया लगाया गया होता है मटेरियल, और फ्रंट पर आते आते उसका टाइम पूरा हो चुका होता है। तो ऐसे में हम क्या करें? ऐसे में हम ये करते हैं कि हम फॉइल पेपर को खोल कर चेक करते हैं, अगर हमें वहाँ पर अपना मतलूबा रिज़ल्ट मिल चुका है, उसमें टाइमिंग चाहे हमारे अप्लाई किए हुए कि 10 मिनट पहले लगाया हो या 20 मिनट पहले लगाया हो या 30 मिनट पहले, जब भी हमें ऐसा फील हो कि हमारे बाल ने जो है अपना मतलूबा रिज़ल्ट हासिल कर लिया है, हमारा बाल जो है वो अच्छे से कट डाउन हो चुका है, तो आप फ़ौरन से जो है वो बोल लें, उसमें थोड़ा सा पानी लें और उससे उस फॉइल के अंदर जो आपके बाल हैं उसको वॉश कर दें, ठीक है। इस तरीके से, जिस तरीके से मैं आपको बता रही हूँ, इस तरह से आपका बाल जो है वो बिल्कुल सेव रहेगा, बालों का क्यूटिकल ना फटेगा, ना आपका बाल रफ़ होगा, ठीक है। रफ़ क्यों होता है हमारा बाल? रफ़ उस वक्त होता है कि जब हम जो है वो बैक से अपने फॉइल लगाना शुरू करते हैं और फ्रंट पर आते आते हम आधा पौना एक घंटे जो है वो लग जाता है और हम बैक वाले बालों को एक बार भी चेक नहीं करते हैं कि हमें रिज़ल्ट जो है वो कहाँ तक मिला है, ठीक है। तो इसलिए आपने जो है जब भी काम करना है, फॉइल लगाना है, ठीक है, आपने आधे घंटे के बाद जो है वो उनको खोलना है, उसे चेक करना है। अगर आप वहाँ पर आपको लगता है कि हमारे बाल ने अपना मतलूबा रिज़ल्ट हासिल कर लिया है तो वहीं पर जो है आप, आप इनको वॉशिंग करवा दें, ठीक है। ये प्रोसेस थोड़ा सा मुश्किल होता है, ठीक है, लेकिन परफेक्ट और एक यानी कि मेथड है ये। इससे आपका बाल बिल्कुल बर्न नहीं होगा, आपको रिज़ल्ट एक बहुत ज़्यादा जो है वो अच्छा मिलेगा आपके बालों का। जो जैसा कि क्लाइंट अक्सर और बेशतर कंप्लेन करता है कि हमारे बाल जो हैं वो रफ़ हो गए हैं, वो भी नहीं होगा क्योंकि आपने बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा जो कट डाउन है वो इसमें अप्लाई नहीं किया है। जितना ज़रूरत था उतना ही जो है वो आपने इसके अंदर जो है आपने कट डाउन का मटेरियल को ऐड करना है। वैसे भी आपको जब कट डाउन वगैरह अपने बालों में अप्लाई कर लेते हैं, यानी highlights वगैरह करवा लेते हैं, तो उसके बाद भी आपको जो है, हाँ, यानी कि आपको एक्स्ट्रा अपने बालों की केयर की ज़रूरत होती है, क्योंकि जो कट डाउन का मटेरियल है वो हमारे बालों से मॉइस्चर को जो है वो ख़त्म कर देता है, यानी कि हमारा बाल जो है वो ड्राई फील होना शुरू हो जाता है। और ऐसे में आपको हमेशा जो है मॉइस्चराइजिंग शैम्पूज़ वगैरह जो है उसको यूज़ करना चाहिए, जो कि आफ्टर डाई शैम्पूज़ होते हैं या पी एच सिक्स शैम्पूज़ होते हैं, कंडीशनर्स होते हैं। और आपको मास्क भी जो है वो मॉइस्चराइजिंग या फिर केराटिन मास्क इसके साथ जो है वो लाजमी तौर से यूज़ करना चाहिए, जो कि हमारे बालों को अक्सर जो है वो मॉइस्चराइज़र जो है वो प्रोवाइड करते रहेंगे और हमारा बाल जो है वो एक्स्ट्रा ड्राई नहीं होगा, ठीक है। तो ये आपके क्वेश्चंस थे, मेरा ख्याल है काफ़ी हेल्पफुल वीडियो रहा होगा आप लोगों के लिए। आप कमेंट करके बताइएगा मज़ीद आप लोगों के क्या क्वेश्चंस हैं, क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप मुझे कमेंट करके अपनी प्रॉब्लम्स जो हैं वो बता देते हैं और फिर मैं उनसे रिलेटेड वीडियोस जो हैं जब मैं काम कर रही होती हूँ तो मेरे जहन में अक्सर ये चीज़ आती है कि हमारे कुछ कुछ हमारे सब्सक्राइबर्स के क्वेश्चंस हैं, तो चलो इस क्लिप को हम थोड़ा सा जो है वो एडिट कर लेते हैं या इस क्लिप को थोड़ा सा आप लोगों के साथ जो है वो शेयर कर लेते हैं। इसमें इससे आपका भी फ़ायदा हो जाता है और आप आप लोगों की ज़ाहिर है आप लोग खुश होते हैं, वीडियोस देखते हैं, तो उससे मुझे भी काफ़ी ज़्यादा जो है वो हेल्प मिलता है, ठीक है। तो बहरहाल बहुत अच्छे कमेंट करके जो है आपके पहले भी बहुत ही अच्छे कमेंट जो है वो मुझे मिलते रहते हैं। मज़ीद और अच्छे कमेंट्स और आपकी कोई भी प्रॉब्लम हो तो वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वैसे भी मेरा नंबर जो है वो डिस्क्रिप्शन में मौजूद होता है, अब आप मुझे जो है WhatsApp पर भी जो है वो कांटेक्ट कर सकते हैं और अपनी प्रॉब्लम्स जो हैं वो बता सकते हैं, ठीक है। और आप किसी भी सिटी से हैं, हमारे सैलून पर जो है वो क्लासेस जो हैं वो रेगुलर जारी हैं, ठीक है। आप जो है वो एडमिशन करवा सकते हैं और हमारे नंबर जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके साथ ही आप मुझे इजाज़त दीजिएगा, दुआओं में हमेशा याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।